हेलो स्टूडेंट, आप सभी का मेरे वीडियो लेक्चर में स्वागत है। आज जो हम मेडिसिन डिस्कस करने वाले हैं वो है Agnus castus. जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मेडिसिन का जो कॉमन नेम है वो क्या है, मेडिसिन का कॉमन नेम है chaste tree and the natural order Berberidaceae से। तो आइए चलिए हम आगे इसका डिस्कस करें डिटेल्स और सिम्टम्स कौन-कौन से होते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि ये किन-किन लोगों को सबसे ज़्यादा सबसे अधिक सूट करती है। The medicine Agnus is very much suitable to the lymphatic constitution. Lymphatic constitution क्या है वो मैंने यहाँ नीचे मेंशन किया। Lymphatic constitution it is associated with the condition caused by excess production of catarrhal and resulting congestion of lymphatic, lymphatic congestion of lymphatic system that may inhibit immune function and elimination of toxin. What that means? That means the person got the recurrent catarrhal, cough and catarrhal, सर्दी खांसी जिसको आप लोग समान रूप से सभी इसे कभी न कभी ग्रसित रहते हैं, लेकिन जिन लोगों को अक्सर बार-बार ऐसा होते रहता है तो this person is known as the lymphatic constitution. समान रूप से लिम्फेटिक कंस्टिट्यूशन में आप यहाँ देखेंगे कि जो टेंडेंसी है, इनहेरेंट टेंडेंसी जिसको बोला जाता है, इनहेरेंट टेंडेंसी यहाँ मैंने नीचे मेंशन किया है, नीचे जो मैंने मेंशन किया है वो है इनहेरेंट टेंडेंसी। इनहेरेंट टेंडेंसी क्या है, ये उनको कौन-कौन से डिजीज जो है बार-बार होते हैं वो है adenoid, tonsil irritation, splenitis, swollen lymph node, lymph node जगह-जगह से फूल जाना, irritated appendix, catarrhal and exudation, eczema, skin की ढेर सारी बीमारियां होना, eczema, acne, dry skin, dandruff, और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की asthma, cough, bronchitis, sinusitis and further more is the diarrhoea, arthritis, vaginal discharge, eye irritation, fluid retention. All these are सबसे महत्वपूर्ण चीज़ इन सारे रोग, सारे डिजीज में, कंप्लेंट्स में आपने क्या पाया है कि ये सारे इन्फेक्शियस डिजीज है, बार बार इन्फेक्शन होने से ये सारे, अ, डिजीज जो अक्सर लोगों को होते हैं, जिन लोगों को this person are known as the lymphatic constitution person. तो Agnus castus जो है लिम्फेटिक कंस्टिट्यूशन को सबसे अधिक, अ, सूट करती है। नेक्स्ट पॉइंटर जो मैंने मेंशन किया है, next pointer is absent minded.
Absent minded, reduce power of insight. Insight, what does you mean by the insight? Reduce power of insight is आत्मबल, जिसको अंदर की शक्ति बोलते हैं उसको आत्मबल बोला जाता है। स्वयं का आत्मबल कितना होता है, आत्मबल उनकी बहुत, उनका बहुत कमजोर हो जाता है। Cannot recollect, has to read a sentence twice before he can comprehend. ये एलेंस की नोट में ये सिम्टम्स मेंशन है। इसका मतलब है कि वो ऐसे लोग जो कि एक सेंटेंस को समझने से पहले उसको दो बार जरूर पढ़ते हैं, मिनिमम टू टाइम्स वो जरूर पढ़ते हैं। That means उनका दिमाग का जो कैपेसिटी है वो कम रहता है, कम हो जाता है, जिसके चलते उनको समझने में टाइम लग जाता है। And again here for the cross reference the medicine is are the lycopodium, phosphoric acidum, sepia. All these medicine are the same, uh, have, have the same symptoms. Next further, the old sinners. You got it? The old sinners. Sin means, sin का मतलब होता है पाप, समान जो सिन का मीनिंग होता है पाप, लेकिन यहाँ पर जो इस्तेमाल किया गया है ओल्ड सिनर्स, ये ओल्ड सिनर्स की, ओल्ड सिनर्स किसके लिए है? ओल्ड सिनर समान रूप से उनके लिए है। ओल्ड सिनर जो यहाँ हमने इस्तेमाल किया है ये वर्ड उनके लिए है कि जैसे ये Agnus castus जो मेडिसिन है ये खास करके मास्टरबेशन जो लोग करते हैं या सेक्सुअल एक्टिविटी में अधिक इन्वॉल्व, इंजर्ड रहते हैं उनके लिए मेडिसिन है। तो इसको भी पुराने चाहे आज के भी स-, समाज में इसको पाप की संज्ञा दी है, यदि आप इसको एक बैलेंस वे में सेक्सुअल एक्टिविटी नहीं करते हैं तो इसीलिए यहाँ पर ये टर्म मेंशन है ओल्ड सिमर, जो पुराने मास्टरबेशन के रोगी हैं या यूँ कहिए कि सेक्सुअल एक्टिविटी, सेक्सुअल डिजायर उनमें अधिक मात्रा में है, तो these are the known as the old sinners with impotence and gleet. Again here, again here, here we see the meaning of gleet. Gleet का मीनिंग क्या है? Inflammation of urethra with slight discharge of thin pus and mucus, a stage of chronic gonorrhoea. जब इन्फेक्शन होता है स्पेशली द गोनोरिया के केस में, यूरेथ्रा से स्लाइट डिस्चार्ज रहता है, उसमें इन्फ्लामेशन हुआ रहता है और slightly discharge mucus membrane, transparent mucus transparent mucus का भी डिस्चार्ज हो सकता है और स्लाइट पस डिस्चार्ज भी हो सकता है, तो इसी को ग्लिट बोलते हैं। तो जिस पर्सन को, जिस मेन को इम्पोर्टेंस हो और ग्लिट हो, यूरेथ्रा से डिस्चार्ज होता हो, ऐसे लोग और unmarried person suffering from nervous debility.
ये एक माइंड का और नर्वस सिस्टम का कमज़ोर हो जाना Agnus castus का एक नेचर है। तो इसमें अनमैरिड पर्सन्स, यहाँ तक सी अविवाहित पुरुष, खास करके समाज में जो विवाहित होने के बाद सेक्सुअल एक्टिविटी होती है, बट जो लोग इस एक्टिविटी में अधिक मात्रा में इंडल्ज रहते हैं, चाहे जिनके दिमाग में यही अक्सर चलते रहता है, एक तरह से कहिए इसके जो हैबिचुएटेड रहते हैं, तो वो शादी से पहले ही प्रोस्टिट्यूट से लेके मास्टरबेशन तक का आदत पाले रखते हैं, जिसके चलते उनके जो है बाकी तो जो इम्पोर्टेंसी होती है वो तो बाद की चीज़ है, लेकिन सबसे पहले उनके मस्तिष्क की शक्ति कमज़ोर हो जाती है। तो ये रहा सूटेबिलिटी, किन किन पर्सन को सूट करती है ये Agnus castus. एग्नस जो मेडिसिन है, सबसे पहला चीज़ हमको यहाँ देखने को, देखने को है कि वो सबसे पहले तो लिम्फेटिक कंस्टिट्यूशन को, उसका कंस्टिट्यूशन लिम्फेटिक होता है, और फिर जो पर्सन एब्सेंट माइंडेड होते हैं, रिड्यूस पावर होता है, रिड्यूस पावर ऑफ इनसाइट, आत्मबल जिनका कमज़ोर हो, इम्पोर्टेंस हो, ग्लिट से सफ़र कर रहे हो, तो ऐसे व्यक्ति Agnus castus के रोगी माने जाते हैं। अब हम नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में भी हमने एक टर्मिनोलॉजी यूज़ की है जो टोटल ये है मैंने यहाँ मेंशन किया है, ये सब एलेंस की नोट में मेंशन है, बट इसको समान रूप से आप समझिए कि इसमें क्या होता है। प्री मैच्योर ओल्ड एज, बहुत बहुत स्टूडेंट इसमें कंफ्यूज होंगे, what is the premature old age. एक समान रूप से जो व्यक्ति की लाइफ गुजरती है वो चाइल्ड चाइल्ड से फिर यंग होता है, एडल्ट होता है, एडल्ट के बाद फिर ओल्ड एज के तरफ जाता है। ओल्ड एज में समान रूप से सारी शरीर का जो एक्टिविटी और शक्तियाँ वो वीक होते होने लगती है। लेकिन यहाँ पर टर्म, टर्म है pre, premature. Premature means young age में ही, like that the after thirty to forty between, इन इस एज में ही व्यक्ति को ऐसा लगता है कि उसकी जो यौन शक्तियां हैं वो कमज़ोर हो रही है, चाहे शरीर उनका कमज़ोर हो रहा है, तो इसी को प्री मैच्योर बोलते हैं। जैसे यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ है मेलनकोली। मेलनकोली मीन्स ये एक फीलिंग है, a feeling of sadness which last for a long time. मन उदास रहना और काफ़ी देर तक उदास रहना। जैसे आमतौर पे जो व्यक्ति रहते हैं उनमें थोड़ा उत्साह रहता है, वो कुछ करना चाहते हैं, बट एग्नस के केस में ऐसे मरीज उत्साही नहीं रहते हैं, निराश रहते हैं। तो ये एक उनके अंदर दुख की भावना हमेशा रहती है, ये एक माइंड के वीकनेस के अंदर में ही आता है। तो ये एक इसको melancholy. Apathy, apathy again we see the lack of interest. जिसका माइंड कमजोर रहेगा वो क्या करेगा, एक तो उदास बैठा है, दूसरा उसको there is no not any interest for doing anything और इन एनीथिंग, कुछ करने का चाहे किसी चीज़ में वो इंटरेस्टेड नहीं रहते। Again this is the weakness of mental state. Further the mental distraction. What mental distraction? That person is, is not being able to con-, concentrate so much. So this is a mental distraction state. He is unable to concentrate on anything for a long or shorter duration of time. Next is the self-contempt. What is mean by self-contempt? यहाँ ब्रैकेट में मैंने मेंशन किया है कंटेम्प्ट और लोथिंग फ्रॉम वन सेल्फ और वंस एक्शन। दरअसल यहाँ समझने की बात है कि सेल्फ कंटेम्प्ट क्या है। सेल्फ कंटेम्प्ट एक ऐसा स्टेट है कि जिसमें व्यक्ति बहुत बार अपने कर्मों को ही बैठ के, अपने किए हुए कामों को बैठ के एकांत में सोचता है और उसके ऊपर अफसोस जाहिर करता है कि मैंने ऐसा क्यों किया। Especially arising in the young person from abuse of sexual power और द सेमिनल लॉस। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं, arising from young person from abuse of sexual power from seminal losses, ये आमतौर पे उनके केस में होते हैं जो कि मास्टरबेशन के हैबिचुएटेड होते हैं। तो after few year, 4 year, 5 year, generally ये जब एडल्ट एज होता है तब ये शुरू होता है मास्टरबेशन की टेंडेंसी, और आफ्टर 4, 5 और 10 continuous year of doing practicing masturbation, this people और the this young people feeling the these, uh, particular mental symptoms in which the self contempt is one. He always thinking and after, uh, feeling weakness and, uh, doing so much of the masturbation, ऐसे लोग क्या है अब आत्मग्लानि में उनको लगता है कि उन्होंने बहुत भारी गलती कर दी जो कि सेक्सुअल, अ, प्लेजर के लिए इतने टाइम तक मास्टरबेशन की हैबिट पाले हुए, या जिनको प्रोस्टिट्यूट और अदर्स मीन्स से सेक्सुअल सेटिस्फैक्शन करने का हो। बहुत बार एक चीज़ ध्यान रखने के ऐसे लोग होमोसेक्सुअल भी होते हैं, तो होमोसेक्सुअल एक्टिविटी में ऐसे लोग इंडल्ज रहते हैं, तो कुछ टाइम बाद इनको जब शरीर में परेशानी होने लगती है, कमजोरी होने लगती है, तो अब ये अपने आप को कोसना शुरू करते हैं। तो जब कोसना जिसको बोलते हैं तो this is the known as the self contempt. वो अपने कार-, अपने कर्मों को, अपने इन गंदी आदतों को वो कोसते हैं। तो this is the terminology known as the self contempt. Again अब हम अगले स्लाइड में चलते हैं। Now this slide we will discuss about the Special condition in which the Agnus is work. Specially Agnus जो वर्क करती है वो मेंस में जो इम्पोर्टेंसी होती है उसमें वर्क करती है। पहले ही हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि उनमें किन किन कारणों से कमजोरी आ जाती है, खास करके मास्टरबेशन और other means of sexual practice के चलते उनमें कमजोरी आ जाती है। उस कमजोरी से क्या होता है, कंप्लीट इम्पोर्टेंस, अर्थात पूरी तरह से वो नपुंसक के स्टेट में आ जाते हैं। नपुंसकता कैसी होती है? नपुंसकता होती है कि उनमें जो उनका ऑर्गन होता है, जेनिटल ऑर्गन, खास करके पेनिस में क्या है, रिलैक्सेशन, यहाँ जो देख रहे हैं रिलैक्सेशन, फ्लैसिडिटी, फ्लैसिडिटी का मीनिंग यहाँ ब्रैकेट मैंने लिखा है लैकिंग फर्मनेस। जो फर्मनेस होना चाहिए पेनिस में सेक्सुअल एक्ट के, के लिए वो ख़त्म हो जाता है, अर्थात वो एक लूज हो जाता है, जो due to this the penis is not able to penetrate the vagina, तो इसके चलते वो सेक्सुअल एक्टिविटी नहीं कर पाते हैं। तो ये उनके लिए इम्पोर्टेंसी का स्टेट ये रहता है। कोल्डनेस ऑफ जेनिटिला, आमतौर पे बॉडी का हर एक पार्ट जो हेल्दी रहता है वो कुछ ना कुछ एक गर्माहट लिए हुए रहता है, और ख़ास करके जेनिटिला तो अधिक गर्म रहता है, but in case of the Agnus patient the genitalia is going to be very cold, going to be a coldness state. Very cold तो नहीं रहता है, लेकिन एक ठंडापन उसमें महसूस होता है, गर्माहट नहीं होती है। नो सेक्सुअल पावर और डिजायर। अब यहाँ समझने वाली बात है, ऊपर तो जो हमने मेंशन किया वो रिलैक्सेशन, फ्लैसिडिटी, ये पेनिस का, that means the physical symptoms है। Here comes the mental symptoms. Mental symptoms में कौन क्या है उनके? मेंटल सिम्टम्स में है नो सेक्सुअल पावर और डिजायर। उनको इतने सालों से ये चीज़ करते हुए, सेक्सुअल एक्टिविटी करते हुए, अब कुछ टाइम बाद, कुछ समय बाद उनको अब सेक्सुअल एक्टिविटी करने की डिजायर नहीं, बाकी ही नहीं रहती है। For cross reference caladium and selenium medicine है, ये इन मेडिसिन में भी ऐसा माइंड का स्टेट रहता है, तो ये उनके मेंटल स्थिति हो जाती है। Now further the impotence after frequent attack of gonorrhoea. अब ये भी एक है, इसमें क्या है कि गोनोरिया जो है आजकल तो बहुत कम इसके पेशेंट पाए जाते हैं क्योंकि एंटीबायोटिक्स चल जाती है तुरंत, but due to the unsafe sexual activity that part, that person suffer from the UTI.
And this UTI, especially the gonorrhea, when recurrent, uh, recurrent occurrence of gonorrhea, these uh, person suffer from the impotency. उनके क्या होते हैं कि जेनिटला में जो होने चाहिए फर्मनेस और जो सेक्सुअल डिज़ायर, ये सारे समाप्त हो जाते हैं बार बार गनोरिया होने के चलते। तो इसी को यहाँ पर मेंशन किया हुआ है bad effect of suppressed gonorrhoea. किसी तरह से एंटीबायोटिक से चाहे अदर्स मीन से सप्रेस कर दिया जाए तो इसके बाद भी इम्पोटेंसी आती है, पेनिस में रिलैक्सेशन होना, फर्मनेस उसमें नहीं एस्टेब्लिश्ड होना, तो इस कारण से वो इम्पोटेंसी के शिकार होते हैं। ग्लिट, आगे क्या है, glit with absence of sexual desire और इरेक्शन। देखिए सेक्सुअल डिजायर और इरेक्शन के एब्सेंस के चलते उनमें सेक्सुअल एक्टिविटी करने की क्षमता अब बाकी रहती नहीं है। तो ये सारे रीज़न हैं और सारे सिम्टम्स हैं इम्पोटेंसी के मेंस में। यहाँ पर एक नीचे मैंने जो पॉइंटर दिया हुआ है ये है the Agnus castus patient may become simultaneously so sexually weak, so excessive excited that he has the seminal erections, seminal emission merely upon embarrassing a woman. इसमें क्या है जो इस पैराग्राफ में हमने मेंशन किया कि वो इतने कमज़ोर हो जाते हैं, उनमें एक और कमजोरी पाई जाती है कि उनका एक्साइटमेंट लेवल इतना अधिक हो जाता है, या यूँ कहें कि सेमिनल इमिशन इतनी जल्दी हो जाता है उनमें कि यदि किसी वुमेन्स को, किसी औरत को वो अपने बाहों में भरना, एम्बेरेसिंग मतलब होल्डिंग समवन टाइटली, यदि कस के बाहों में ही भरे तो भी उनको सेक्सुअल सेमिनल इमिशन उनका हो जाता है। तो इसके बाद ऑब्वियसली ये भी इम्पोटेंसी का एक स्टेट ही है। इसके बाद वो सेक्सुअल एक्टिविटी करने के योग्य रहते नहीं हैं, क्योंकि सेक्सुअल एक्टिविटी करने के लिए सेमिनल इमिशन होने में टाइम मिलना बहुत ज़रूरी है। As impotency deepen he develop, यहाँ हम लोग देख रहे हैं, as impotency deepens he develops voluptuous fantasies but without any erection. In other cases they may be easily ejaculation without erection. कुछ दिन बाद और जब ये रोग क्रोनिक हो जाता है, ये कमजोरी उनमें क्रोनिक हो जाती है, then after some time excitement के बावजूद उनमें एक तो इरेक्शन होता नहीं है और दूसरा जो थोड़ा बहुत कभी हुआ भी और चाहे नहीं भी हुआ तो बिना इरेक्शन हुए भी उनमें इजेक्वेशन हो जाता है। So this is known as the complete impotency. ऐसा हो तो आप समझते ही हैं, इसके बाद तो सेक्सुअल एक्टिविटी होने का कोई बचता नहीं है, तो ये कंप्लीट इम्पोटेंसी हो जाती है मेल में। The genitalia seems cold, relax in nature, in natural circulation is lacking. This is a condition not uncommonly encountered in older men who have overindulged throughout their life. ये तो एक पैराग्राफ जिसमें मैंने एक डिटेल्स मेंशन किया है, इसमें है कि ओल्ड एज के केस में ये अधिक होता है, कॉमन ओल्ड एज के केस में रहता है, खास करके वो उन लोगों में जो कि यंग स्टेजेस में, जब यंग एज रहता है उस टाइम सेक्सुअल एक्टिविटी में अधिक इन्वॉल्व रहते हैं। बट ऊपर के जो दो पैराग्राफ मैंने मेंशन किया और ख़ास करके एलेंस की नोट में जितना ये मेंशन है, ये सारा ये दर्शाता है कि यंग एज में भी खास करके टुडेज टाइम ये कंडी-, ये कंडीशन बढ़ते जा रही है इम्पोर्टेंसी की। इसके लिए Agnus castus और ख़ास करके क्लेडियम और सेलेनियम, ये तीन मेडिसिन हैं जो अच्छा वर्क करती है। नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग वुमेन्स के केस, वुमेन्स के लिए इसके सिम्टम्स डिस्कस करेंगे। जो एलेंस की नोट में मेंशन है उसमें है लिकोरिया कैसा होता है, उसमें transparent, transparent but staining linen yellow passes imperceptible from the very relaxed part. Leucorrhoea कैसा होता है, एक तो ट्रांसपेरेंट होता है, लेकिन एक समझने वाली बात है कि ट्रांसपेरेंट होने के बावजूद भी वो जो अंडरगारमेंट्स है उसमें येलोइश स्टेन, माने येलोइश कलर अंडरगारमेंट में चि-, चिपक जाते हैं, जबकि passage imperceptibly from very relaxed part, खास करके उनके वेजिनल पार्ट में रिलैक्सेशन आता है, इसके चलते बहुत कम मात्रा में इम्परसेप्टिबल, that means the, यहाँ पर मैंने मेंशन किया इम्परसेप्टिबल का not, not perceptible by the sense और by the mind, extremely slight and gradual. दरअसल इतना धीरे धीरे होता है कि पता नहीं चलता है कि ये डिस्चार्ज हो रहा है, बट ये होता है खास करके जब अंडरगारमेंट, लाइट कलर का अंडरगारमेंट जो गर्ल्स या लेडीज़ पहनती हैं तो उनको ये महसूस होगा कि उनके अंडरगारमेंट में जो है पीले पीले धब-, धब्बे पड़ जाते हैं जहाँ भेजना का पार्ट रहता है वहाँ पर। तो ये this type of leucorrhoea establish in the Agnus castus womens. Again एक नेक्स्ट चीज के लिए एग्नस जानी जाती है वो है मिल्क के लिए। ब्रेस्ट में जो मिल्क होना चाहिए नर्सिंग वोमेन के लिए वो कम रहता है, तो जब ऐसा होता है तो उसमें Agnus castus अच्छा काम करती है। उसमें एक चीज़ आपको समझने वाली बात है, एक जो सिम्टम्स होता है उसमें, वो सिम्टम्स है ऑफ्टन विथ ग्रेट सैडनेस। ये एक अनकॉमन सिम्टम्स है एग्नस के लिए कि वो काफ़ी मेंटली निराश रहती है, एक दुखी रहती है, जो प्रसन्नता होना चाहिए वो उनमें नहीं रहता है उन औरतों में। ये Agnus castus का मेंटल सिम्टम्स है। ये रहे तो Agnus castus वुमेन्स के केस में, खास करके नर्सिंग वुमेन के केस में यदि सप्रेशन ऑफ मिल्क है उसमें अच्छा काम करती है। ब्रैकेट में फॉर क्रॉस रेफरेंस जो मेडिसिन है वो है एसोफेट lac canine and lac D, ये मेडिसिन भी काम करती हैं। मिल्क जब कम होता है, जो नर्सिंग वुमेन रहते हैं दूध पिलाने वाली औरतों में, तो उस समय ये मेडिसिन दी जाती है। एग्नस के जो मेडिसिन है वुमेन्स के ब्रेस्ट डेवलपमेंट के लिए भी अच्छी मानी जाए, अच्छी मानी गई है। तो इसको भी आप यदि सिम्टम्स मिलते हैं, खास करके मेंटल सिम्टम्स, तो ये दिया जा सकता है, तो उनके ब्रेस्ट के ग्रोथ के लिए ये मेडिसिन अच्छी होती है। Further the sterility with no sexual desire, sterility with suppressed menses, ये स्टेरिलिटी वुमेन्स में भी पाई जाती है। खास करके वुमेन्स में स्टेरिलिटी कैसे होती है, उनका डिज़ायर जो है, जो सेक्सुअल डिज़ायर है वो नहीं रहता, वो समाप्त हो जाता है। इसके चलते वो सेक्सुअल एक्टिविटी करने के लिए इच्छा रखती नहीं है और due to this they suffer from the sterility. Next चीज़ एक कॉमन चीज़ है, ये एलेंस की नोट में नहीं मेंशन है बट मेंसेस के लिए मैंने मेंशन किया है। मेंस कैसे होते हैं उनके, टू लेट, जो रेगुलर साइकिल है वैसा नहीं होकर उसे अधिक समय में आना, that means the 28 days या 30 डेज में नहीं होकर 35, 30, 40 डेज में आना। स्कैंटी यदि आता भी है तो बहुत थोड़ा, अब्सेंट और सप्रेस, या तो बिल्कुल अब्सेंट हो सकता है मेंस या सप्रेस्ड हो सकता है। तो this is the symptoms for the Agnus castus in women. Next slide में रिलेशनशिप, रिलेशनशिप क्या है, यहाँ मुख्य रूप से एलेंस की नोट में जो मेंशन है वो केवल दो मेडिसिन के लिए है, क्लेडियम और सेलेनियम। पहले ही हम लोग स्लाइड में पढ़ चुके हैं कि खास करके इम्पोर्टेंसी के केस में क्लेडियम और सेलेनियम के साथ इनका कम क्रॉस रेफरेंस या कंपैरिजन किया जाता है। तो यहाँ रिलेशनशिप में ये सेम ही टर्म, सेम थिंग है। क्लेडियम और सेलेनियम जो है follows well after Agnus in weakness of sexual organ और इम्पोटेंस। सेक्सुअल वीकनेस के लिए Agnus castus के बाद ये दो मेडिसिन अच्छा काम कर सकती हैं या इन दोनों के सिम्टम्स बाकी रहते हैं। Agnus castus देने के बाद इन दोनों में से कोई मेडिसिन यदि दी जाती है तो और अधिक पेशेंट को फ़ायदा मिलने की संभावना है।
सो, ये टोटल Agnus castus के सिम्टम्स रहे, जिसमें मुख्यतः Agnus castus impotency और सेक्सुअल वीकनेस के लिए जानी जाती है। I hope you got the Agnus castus medicine. For now, thank you.